हारने वालों का भी अपना रुद्वा होता है मलाल वो करे जो दोड में सामिल ही नहीं थे तकलीफ अगर हजार हो तो भी सह लेता है इंसान लेकिन जब कोई अपना दिल दुखाता है तो वो बरदास्त नहीं होता हसकर कबूल क्या कर ली सजाए मैंने जमाने ने दस्तूर ही बना लिया हर इल्जाम मुझ पर लगाने का आज वो हमें बता रहे हैं कि नजर अंदाज कैसे करते हैं एक दिन हम उन्हें बताएंगे कि अपसोस किसे कहते हैं उजाले में हर असलियत कहां नजर आती है अंदेरा ही बता सकता है कि सिदारा कौन है रिष्टेदार विबक्ष के नेतागी तरह होते हैं आप चाहे कितना भी अच्छा काम कर लो लेकिन वो आपकी बुडाई जरूर करेंगे हर किसी के जिन्दिगी में समस्या है लेकिन इंसान केवल खुद की समस्या को ही सबसे ज्यादा और बड़ा समस्ता है शिर्फ धोखा देना ही धोखा नहीं होता बल्कि किसी के साथ अपने पन का नाटक करना उससे भी बड़ा धोखा है ब्लेड की धार तेज होती है लेकिन पेर को नहीं काट सकती कुलहाडी मजबूत होती है लेकिन बाल नहीं काट सकती है जिनके पास अपने वो अपनों से जगरते हैं नहीं जिनका कोई अपना वो अपनों को तरस्ते हैं बदल जाती है जिन्दगी की सच्चाई उस वक्त जब कोई हमारा ही हमारे सामने हमारा नहीं रहता है ना रख उम्मीदे वफा किसी पडिंदे से जब बर निकल आते हैं तो अपने आसियाने को भी भूल जाते हैं अच्छे लोगों की सबसे बड़ी खूबी यह होती है कि उन्हें याद रखना नहीं परता वो याद रह जाते हैं किसी का साथ यह सोचकर मत छोड़िये कि उसके पास कुछ नहीं है आपको देने के लिए बस यह सोचकर उसका साथ निवाईए कि उसके पास कुछ नहीं है आपके सिवा खोने के लिए जब सवालों के जवाब मिलने बंद हो जाए तो समझ लेना कि एक मोर लेना है रिष्टे और रास्ते दोनों में खुशी देने वाले अपने तो होते ही है पर गम देने वाले भी अजनवी नहीं होते चाहे कितना भी पैसा कमा लो अगर इज़त नहीं कमा पाए तो हमेशा गरीब ही कहलाओगे पैसे से नहीं मन से अमीर बनो क्योंकि मंदिर में सोने के कलस भले ही लगे हो लेकिन माथा तो पत्थर की सीडियों पर ही जुकाना परता है उनकी फितरत है वो दर्द देने की रस्म अदा कर रहे हैं हम भी उसूलों के पक्के हैं दर्द सहकर भी वपा कर रहे हैं फार्क होता है अकेले रहने में और अकेले रह जाने में जाते ही समसान में मिट गई सारी लकीर, पास पास जल रहे थे राजा और फकीर, उजालों में मिल ही जाएगा कोई न कोई, तलास उसकी करो जो अंधेरों में भी साथ दे, मत करो विश्वास किसी का आज कल, लोग अपने फाइदे के लिए माफी तक मांग लेते हैं, वो बच जिन्दिगी में अच्छे लोगों की तलास मत करो, खुद अच्छे बन जाओ, सायद किसी की तलास पूरी हो जाए, कभी इस्वार का नाम जबते जबते, बेवजा आखों में आशु आ जाए, तो समझ लेना संदेश पहुँच गया है, दुनिया में कोई भी ब्यक्ती, प कुछ पल की खुशी देंगे, लेकिन इसकी कीमत आपको भविष्य में चुकानी पड़ेगी, जिन रिस्तों को चीक चीक कर ये बताना पड़े, कि हमें तुम्हारी जरूरत है, तो समझ लेना कि तुम उनके लिए जरूरी नहीं हो, सच्ची परसंसा उन सब्दों में नहीं जो किसी के सामने कहे जाए, बलकि उन सब्दों में है, जो पीट पीछे बोले जाए, और कब, किसका और कितना अपना है, यह सिर्फ वक्त बताता है, किसी भी बड़ी सफलता का पहला कदम होता है, एक बड़ी सोच, बड़ा सोचिये, बड़ा सोचने के पैसे नहीं लगते कोई टोपी, तो कोई पगडी बेच देता है, मिले अगर भाव अच्छा, तो जज गुर्शी भी बेच देता है, जब चुबने लगो जमाने के नजर में, तो समझ लेना कि तुमारी चमक बढ़ रही है, कोई इनसान आपको धोखा तभी दे सकता है, जब आप कमजोर और अलाचार होंगे, और आपके अंदर भूख होगी सामने वाले के लिए, हजारों मिठाईयां चकी है जमाने में, पर खुशी के आशू से मीठा कुछ भी नहीं है, रिस्तो के बाजार में वही व्यक्ति हमेशा अकेला रह जाता है, जो दिल और जुबान से साफ होता है, मसी संदेह आपके मन में दूसरा परवत खड़ा कर सकता है, रंग छोड़ते कपड़े और रंग बदलते लोग कितना भी ब्रांडेडों दिल से उधर ही जाते हैं